गोपियां अपनी सखी से कह रही हैं कि सख आपस में बातें कर रही हैं, सखी आयो बसंत ऋतुन को कंत चहुं दिस फूल रही सरसों। कि हे सखी, कि ये बसंत ऋतु आ गई है, जो ऋतुन को कंत ऋतुओं का स्वामी बसंत आ गया है, यानी बसंत को ऋतुओं का स्वामी कहा गया है। चहुं दिश फूल रही सरसों, चारों दिशाओं में, चहुं दिश चारों ओर, चारों दिशाओं में सरसों फूलने लगी है। बर शीतल मंद सुगंध समीर, बर मन श्रेष्ठ शीतल ठंडी धीमी धीमी सुगंधित हवा बहने लगी। क्यों चारों ओर सरसों फूल रही है, दूसरे और भी फूल हैं, तो सुगंधित हवा धीरे धीरे बहने लगी है। सतावन हार भयो गरसों, गरसों गले तक आकंठ पूरी तरह से, कि और ये सारा जो मौसम है बसंत का वो पूरी तरह से हमें परेशान करने वाला हो गया है। अब सुंदर सांवरो नंद किशोर कहे हरिचंद गयो घर सो, कि वो सुंदर सा सुंदर सा सांवला सा नंद का बेटा कृष्ण, हरिचंद जी कहते हैं कि वे कृष्ण जब घर से गए थे तो क्या कह के गए थे कि परसों आ जाऊंगा, परसों को बिताए दियो बरसों, तरसों कब पाए पिया परसों, कि परसों को आने को कहा था लेकिन बरसों व्यतीत हो गए और अभी भी नहीं आए हैं। तरसों तरस रही हैं हम, कब पाए पिया परसों, कि कब हम अपने प्रियतम श्री कृष्ण के परसों माने स्पर्श करें, कब उनके चरणों का हम स्पर्श करेंगी। कि परसों जो कहने गए, दोनों के अर्थ अलग हैं, परसों कल के बाद आने वाला दिन और परसों माने स्पर्श करना। गोपियां कह रही हैं कि ये इतना सुंदर ऋतुराज बसंत आ गया है, चारों दिशाओं में सरसों फूलने लगी है और सुंदर ठंडी सुगंधित हवा बहने लगी है, जो कि हमको पूरी तरह से परेशान करने वाली है, सताने वाली है। जो सुन सांवला सुंदर नंद किशोर श्री कृष्ण जो घर से गए थे तो परसों आने को आने का वादा किया था, लेकिन परसों की बजाय बरसों व्यतीत हो गए हैं। अब हम तरस रही हैं, कब हम अपने प्रिय हम अपने प्रियतम के चरणों का स्पर्श करेंगे। इन दुखियान को न चैन सपने हो मिली। अपनी आंखों के बारे में कहते हुए बताते हुए गोपियां कह रही हैं कि इन दुखिया मेरी इन दुखिया आंखों को, इन दुखियारी आंखों को सपने में भी चैन नहीं मिला।
तासों सदा व्याकुल विकुल अकुलाएंगे, इसलिए हमेशा ही व्याकुल होकर बेचैन होकर परेशान रहेंगी। प्यारे हरिश्चंद्र जी की बीती जानी अवधि कि प्यारे कृष्ण की आने की अवधि माने अवध अवधि बीती व्यतीत हुई जान करके प्राण, ये जो प्राण है हमारे कि अब उनकी अब ऐसा लगता है अब नहीं आएंगे, कि उनके आने का जो उन्होंने कहा था वो तो अवधि बीत ही गई है। तो जो हमारे प्राण हैं चाहत चले पे ये तो संग न समाएंगी, अब तो प्राण अगर चले भी जाएंगे तो भी ये उन प्राणों के साथ नहीं जाएंगी। देखो एक बार हूँ ना नैन भर तो ही आते कि हे कृष्ण तो ही आपको एक बार भी नेत्र भर कर नहीं देखा है आते, इसलिए जौन जौन लोक जय हैं तहाँ पछताएंगी कि मृत्यु के बाद जहाँ जहाँ ये जाएंगी तो जिस जिस लोक में जाएंगी कि वहाँ वहाँ ये पश्चाताप ही करेंगी कि हम एक बार भी ठीक से देख नहीं पाए। बिना प्राण प्यारे भय दरस तुम्हारे, हाय मरे हु पे आंखें ये खुली ही रह जाएंगी। हे प्राण प्यारे प्रियतम, हे श्री कृष्ण, आपके दर्शन के बगैर ये आंखें अगर हम मर ही गए, मर भी गई तो हमारे मरने पर ये आंखें आपके इंतजार में खुली की खुली ही रह जाएंगी।